अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने knee की सब्जेक्टिव examination कंप्लीट कर ली थी। आज हम knee की Objective Examination स्टार्ट करेंगे। Objective Examination के अंदर सबसे पहले हम जो पॉइंट देखेंगे वो ऑब्जर्वेशन है, पेशेंट की ऑब्जर्वेशन करेंगे, then हम उसकी पैसिव एंड फिजियोलॉजिकल मूवमेंट्स करवा के देखेंगे, then active movements करवा के देखेंगे। फोर्थ पॉइंट पे आ जाता है जॉइंट इंटेग्रिटी, फिर हम पेशेंट की जॉइंट इंटेग्रिटी चेक करेंगे, then हम उसकी न्यूरोमस्कुलर इंटेग्रिटी चेक करेंगे। सिक्स पॉइंट है एसेसरी मूवमेंट्स करवा के देखेंगे और लास्ट पे हम पालपेट करके देखेंगे, पाल्पेशन करेंगे। अब हम इन पॉइंट्स को बारी बारी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आ जाती है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन के अंदर हम जो सबसे पहले चीज़ देखेंगे वो है गेट। गेट में हम पेशेंट को खड़ा करके या एक दफ़ा चला के उसकी गेट को चेक कर लेंगे। गेट को एनालाइज करने के लिए आपको नॉर्मल गेट का पता होना ज़रूरी है। अगर आपको नॉर्मल गेट का पता होगा तो ही आप पेशेंट की गेट के अंदर अगर कोई डेविएशन है तो उसको डिटेक्ट कर सकेंगे, अदरवाइज़ आप नहीं कर सकेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम जो देखेंगे that is biomechanics. Biomechanics में हम उसकी मूवमेंट वगैरह देखेंगे, डिस्टेंस देखते हैं हम knee के दरमियान में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि हम देखेंगे कि knee पे वेलगस या वायरस की कंडीशन तो नहीं है, जीनो वेलगस या जीनो वायरस तो नहीं है। और लास्ट में हम देखेंगे जो क्यू एंगल है वो ज़्यादा तो नहीं है या क्यू एंगल कम तो नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि जब नोक knee की कंडीशन होती है, नोक knee की कंडीशन के अंदर अगर knee के ऊपर वेलगस की कंडीशन आ रही है तो हिप के अंदर उसके ऑपोजिट होगी, ठीक है। वेलगस और वायरस की सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि knee के अंदर हम उसके लिए वर्ड जीनो यूज़ करते हैं, knee के लिए जीनो वेलगस और जीनो वायरस, और हिप के लिए हम कोक्सा का वर्ड यूज़ करते हैं, कोक्सा वैरा और कोक्सा वेलगस, ठीक है। अब मैंने बताया कि अगर यहाँ पे वेलगस है तो यहाँ पे उसके ऑपोजिट होगा, यहाँ पे वैरा होगा, और अगर यहाँ पे वैरा होगा तो यहाँ पे वेलगस होगा, ठीक है। अब अगर जीनो वेलगस की कंडीशन है knee के अंदर तो हिप के अंदर ऑपोजिट होगा, कोक्सा वैरा की कंडीशन होगी, फुट पे क्या होगा, प्रोनेशन होगी। और अगर यहाँ पे होता कि knee के अंदर जीनो वैरा होता तो हिप के अंदर कोक्सा वेलगस होना था, फुट पे सुपिनेशन होनी थी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि अगर पेशेंट चलते हुए फुट एक्सेसिव प्रोनेशन के अंदर रख रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसकी फुट की माल अलाइनमेंट हो, बल्कि उसके knee का मसला भी हो सकता है और हिप का मसला भी हो सकता है, ठीक है। और जब आपने गेट की असेसमेंट करनी है ना तो आपने ये चीज़ भी लाजमी देखनी है कि पेशेंट अपने फुट को सुपिनेशन में रख के चल रहा है या प्रोनेशन में रख के चल रहा है। नॉर्मल गेट के अंदर जब हील स्ट्राइक की फ़ेज़ आती है, हील स्ट्राइक जब होता है तो लोडिंग फेज़ के अंदर पेशेंट जो है अपने फुट को सुपिनेशन के अंदर रख रख रहा होता है और टो ऑफ के अंदर पेशेंट अपने फुट को प्रोनेशन के अंदर रख रहा होता है, ठीक है। अगर पेशेंट स्टार्टिंग गेट में ही अपना फुट प्रोनेशन में रख रहा है तो उसकी गेट डिस्टर्ब है और ये आपके जहन में होना चाहिए कि और मोस्ट चांसेस है कि उसकी नी के ऊपर वेलगस स्ट्रेन है, इस वजह से वो अपने फुट को प्रोनेशन के अंदर रख रहा है और उसके मीडियल साइड के स्ट्रक्चर्स भी स्ट्रेच्ड होंगे, यानी वो खींचे हुए होंगे, ठीक है। और ये हो गई अलाइनमेंट वगैरह। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मसल्स की। मसल्स में क्या होगा कि मसल्स में ये चेंजिंग होगी कि जो आपके एडक्टर मसल्स हैं उनके अंदर स्ट्रेच वीकनेस आ रही होगी और जो आपके एबडक्टर्स मसल्स हैं उनके अंदर टाइट वीकनेस आ रही होगी। अब हमने इसकी बात की है जीनोवेल्गस की, तो हम इसका मैनेजमेंट प्लान भी थोड़ा सा साथ ही डिस्कस कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले हमने देखा कि पेशेंट की गेट डिस्टर्ब है, वो अपने फुट को एक्सेसिव प्रोनेशन में रख रहा है, तो हम उसकी गेट ट्रेनिंग करेंगे सबसे पहले, ठीक है। हम गेट ठीक करके उसको चलाएंगे, ठीक है। उसको चलाते हुए बताएंगे कि उसने अपना फुट किस तरह सुपिनेशन में रखना है, ठीक है। दूसरा उसकी नी के ऊपर क्या है, जीनोवेल्गस है। जीनोवेल्गस के लिए हमने क्या करना है कि उसके जो एडक्टर मसल्स हैं उनकी स्ट्रेचिंग करवानी है, क्योंकि एडक्टर मसल्स में क्या थी, उनके अंदर स्ट्रेच वीकनेस थी, तो हम उनकी स्ट्रेचिंग करवाएंगे। और एबडक्टर मसल्स में क्या थी, टाइट वीकनेस थी, तो हम उसकी स्ट्रेंथनिंग करवाएंगे। इसी तरह क्वाड्रिसेप्स मसल्स की हम स्ट्रेंथनिंग करवाएंगे, हैमस्ट्रिंग मसल्स की स्ट्रेचिंग करवाएंगे और मोबिलाइजेशन देंगे हम, उसमें हम मीडियल साइड की ग्लाइड देंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम एक दफ़ा जो है ये देख लेते हैं कि नी वेलगस की हमने पहले भी कंडीशन स्टडी की है कि नी वेलगस क्यों हो सकता है। एक दफ़ा दोबारा हम रिवाइज़ कर लेते हैं कि नी वेलगस की क्या क्या वजूहात हो सकती हैं। सबसे पहले तो ये, अगर क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेंथ कम है तो क्यू एंगल ज़्यादा होगा, क्यू एंगल ज़्यादा होगा तो नी पे वेलगस की कंडीशन आएगी। दूसरा ये हमने पढ़ा कि हिप पे अगर कोक्सा वैरा है तो भी नी वेलगस होगा, फुट प्रोनेशन में पेशेंट रख रहा है तो भी नी वेलगस होगा। और अगर पटेला की लेटरल डिसलोकेशन हुई हुई है तो उसकी वजह से क्या होगा कि क्यू एंगल जो है वो ज़्यादा होगा तो भी पेशेंट के अंदर नी वेलगस की कंडीशन आएगी। लास्ट है patellofemoral pain syndrome. Patellofemoral pain syndrome में क्या होगा कि पटेला की इसमें वजह क्या होती है कि पटेला की लेटरल ट्रैकिंग हुई होती है। लेटरल ट्रैकिंग मैंने आपको पहले भी बताया था कि पटेला जब वो थोड़ा सा डाउनवर्ड मूव कर जाती है उसे हम पटेला की लेटरल ट्रैकिंग बोलते हैं, तो उसकी वजह से जो है वो नी वेलगस में जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि नॉर्मल पोजीशनिंग क्या होती है पटेला की। पटेला की नॉर्मल पोजीशन या पटेला कहाँ लाई कर रहा होता है, जब आप खड़े होते हैं तो पटेला आपकी फीमर के जो दोनों कॉन्डाइल्स हैं, medial condyle and lateral condyle, उन दोनों के दरमियान में, उन दोनों के सेंटर में होता है। जैसे जैसे हम जाते हैं फ्लेक्शन के अंदर तो क्या होता है, पटेला डाउनवर्ड मूव करना स्टार्ट हो जाता है और आफ्टर 90 डिग्री क्या होता है कि जो क्वाड्स का टेंडन डायरेक्ट इन कॉन्टैक्ट आ जाता है फीमर के साथ। नेक्स्ट हम देखते हैं कि हम सीटिंग के अंदर पटेला की पोजीशन को क्यों चेक करते हैं। इसमें हम एक तो ये कि सीटिंग के अंदर पटेला की पोजीशन को इसलिए चेक करते हैं कि पटेला डाउनवर्ड तो नहीं मूव कर गया, कि सुपीरियर तो नहीं रह गया, ठीक है।
बैठ के नी की क्या पोजीशन बन रही है, नी में कोई कंट्रैक्चर वगैरह तो नहीं है या एक्स्ट्रा लोडोसिस तो नहीं है या हिप का कोई इशू, ठीक है, नी का कोई फ्रैक्चर वगैरह तो नहीं है, ये सब चीज़ें हम चेक कर सकते हैं। दूसरा हम स्ट्रेंथनिंग करवा सकते हैं जब हम मूवमेंट करवाएंगे, ठीक है, मूवमेंट करवाएंगे फॉर एग्जांपल अगर हम नी की फ्लेक्शन को पीछे जाते हुए करेंगे तो नी के फ्लेक्सर्स की स्ट्रेंथनिंग होगी इस तरह, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो चीज़ आ जाती है that is joint integrity. Joint integrity में हम ये देखेंगे कि जॉइंट की इंटेग्रिटी मेंटेन है या नहीं। जॉइंट इंटेग्रिटी का मतलब क्या है कि जॉइंट की जो स्ट्रेंथ है और जो स्टेबिलिटी है वो मेंटेन है या नहीं, और जॉइंट को स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी कौन सी चीज़ें प्रोवाइड करती हैं, वो है लिगामेंट्स। लिगामेंट्स ने आपके जॉइंट को होल्ड किया हुआ है तो जॉइंट की इंटेग्रिटी मेंटेन है, ठीक है। इसकी इसलिए हम जॉइंट की इंटेग्रिटी को टेस्ट करने के लिए लिगामेंट्स के कुछ टेस्ट हैं वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है, जिनसे हम जॉइंट की इंटेग्रिटी को टेस्ट कर लेते हैं। लिगामेंट्स की इंटेग्रिटी को, मिनिस्काई की कि मिनिस्काई अपनी जगह पे हैं या नहीं है, ठीक है। और फिर जॉइंट इंटेग्रिटी के बाद हम मसल की स्ट्रेंथ पे आएंगे। जॉइंट की जो इंटेग्रिटी के लिए जो जो से टेस्ट हैं, ठीक है, वो हम सेपरेट एक वीडियो बनाएंगे उसके अंदर करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम अभी जो है Objective Examination को कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। ये सारा मैंने बता दिया कि स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी को मेंटेन करते हैं लिगामेंट्स, तो हम लिगामेंट्स को चेक करेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि लिगामेंट्स और मेनिस्काई अपनी जगह पे मौजूद हैं या नहीं। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास न्यूरोमस्कुलर इंटेग्रिटी। न्यूरोमस्कुलर इंटेग्रिटी के हम अंदर हम न्यूरोमस्कुलर स्ट्रेंथ को चेक करते हैं। न्यूरोमस्कुलर स्ट्रेंथ को चेक करने के लिए हम मायोटोम्स को चेक करते हैं। मायोटोम्स का आपको पता है कि हर मायोटोम्स के लिए मसल्स होते हैं, ठीक है। अगर हम एल टू को चेक करते हैं तो इसमें हम नी फ्लेक्सर्स चेक कर लेंगे, एल थ्री में नी एक्सटेंसर्स चेक कर लेंगे, एल फोर में डोर्सी फ्लेक्सर्स चेक कर लेंगे, एल फाइव में टू एक्सटेंसर्स को चेक कर लेंगे, एस वन में नी के फ्लेक्सर्स को, एंकल इवर्जन को, प्लांटर फ्लेक्शन वगैरह में जो मसल्स इन्वॉल्व हैं इन सबको हम टेस्ट कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि इन मसल्स हैं इनकी एम एम टी करवा के चेक करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हमने एम एम टी करवाई है नी के फ्लेक्सर्स की तो हमारा क्या एल टू क्लियर हो जाएगा। इस तरह हम सबकी जो है वो चेक करके क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम एंड फील की तरफ आ जाते हैं। अगर तो स्प्रिंगी एंड फील होती है तो वो मिनिस्कस की होती है, और अगर एम्प्टी एंड फील होती है तो वो इफ्यूजन को इंडिकेट कर रही होती है। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट पॉइंट इसका आता है पाल्पेशन। पाल्पेशन में हम क्या करेंगे, पाल्पेट करके देखेंगे। ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन में हमें पाल्पेशन के ऊपर स्वेलिंग फील होगी और फीमर के मीडियल कॉन्डाइल के ऊपर ऑस्टियोफाइट्स पाल्पेट होंगे। और ये ऑस्टियोआर्थराइटिस का हमें पता है, हमने पहले भी पढ़ा है कि इसके अंदर वायरस डिफॉर्मिटी होती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस के अंदर हम एक और चीज़ चेक करते हैं, नी कंट्रैक्चर। नी कंट्रैक्चर को हम किस तरह चेक करेंगे कि इसमें हम क्या करेंगे कि हम पेशेंट को लिटा देंगे और लिटा के हम उसकी नी के नीचे से एक फिस्ट स्लाइड करेंगे। फिस्ट मतलब मुट्ठी बना के उसकी जो है नी के नीचे से स्लाइड करेंगे। अगर तो उसकी वहाँ से फिस्ट स्लाइड कर जाएगी तो इसका मतलब कि कॉन्ट्रैक्चर है, और अगर फिस्ट स्लाइड नहीं होगी तो डैट मीन्स के कॉन्ट्रैक्चर नहीं है। नेक्स्ट रूमेटॉइड आर्थराइटिस का हमें पता है, इसमें वेल्गस डिफॉर्मिटी होती है। लास्ट में चेक करने के लिए ऑस्टियोआर्थराइटिस को हमारे पास एक आता है पटेलर डिप। पटेलर डिप को हम चेक करते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस के अंदर। इसके अंदर क्या होता है कि जब हम पटेला को डाउनवर्ड प्रेस करते हैं तो हमें नॉर्मल फीलिंग की बजाय हार्ड फीलिंग आए, डैट मीन्स के पेशेंट को ऑस्टियोआर्थराइटिस है, ठीक है। या वहाँ पे हमें कोई डिप फील हो, डिप फील क्यों हो सकता है? क्योंकि पटेला मूव कर रही होती है अपवर्ड डाउनवर्ड या राइट लेफ्ट कहीं भी मूव कर रही होती है, उसकी वजह से हमें डिप फील हो सकता है। और डिप क्यों फील होगा? ड्यू टू इफ्यूजन। ये थी हमारे पास objective examination. नेक्स्ट लेक्चर में हम जो है जॉइंट इंटेग्रिटी को मेंटेन रखने के लिए जो लिगामेंट्स इन्वॉल्व हैं उन लिगामेंट्स के टेस्ट को स्टडी करेंगे। Thank you.